अस्सलाम वालेकुम गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, क्योंकि बहुत सारे NEET 2021 के स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको बहुत सारे डाउट्स हैं और उन्होंने कमेंट सेक्शन में लिखा था, तो मैंने वहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें उठाई है कमेंट सेक्शन से और मैं आपके साथ ये डिस्कस करूँगा और आपको इन इस वीडियो से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है आपका, क्योंकि ऐसे डाउट्स बहुत सारे स्टूडेंट्स को होते हैं। और अगली वीडियो में मैं एक चीज़ बोलूँगा कि जो ये नीट का जो अगला शेड्यूल है, मतलब नीट ट्वेंटी MBBS का जो शेड्यूल है, MBBS के का बैच कब से स्टार्ट हो जाएगा, उसके लिए मैं वीडियो बनाऊंगा और कुछ ऑफिशियली भी कुछ आया है तो मैं वो भी आपको दिखाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले हम पढ़ते हैं इसकी कमेंट हुमैरा भट्ट की। हुमैरा भट्ट का क्वेश्चन ये था, in physics I have Champion objective book, should I replace with that with finger tips, can we leave any chapter in physics और केमिस्ट्री। इसने यहाँ पे बोला है कि मेरे पास चैम्पियन बुक है, क्या मैं उसको रिप्लेस कर दूं कि अभी मेरे पास चैम्पियन है और मैं वो सॉल्व कर रही हूँ, तो क्या मैं फिंगर टिप्स लगा सकती हूँ? और ऐसे ही <clears throat> क्या हम कोई चैप्टर फिजिक्स में छोड़ सकते हैं या केमिस्ट्री में? तो पहले क्वेश्चन का आंसर ये है कि अगर आप चैम्पियन बुक लगा रहे हो, बहुत दिनों से लगा रहे हो या बहुत मंथ से लगा रहे हो, कोई तो सालों से भी लगा रहा होगा, तो अब उसको क्या हुआ है, वो जो क्वेश्चन है उसमें उसके उसको अब वो बैठ गया है दिमाग में अच्छे से कि ऐसे क्वेश्चन करना होता है, ऐसे ऐसे आइडिया है, ऐसे सोल्यूशन दिया था वहाँ पे, तो उसको अब वो याद हुआ होगा, तो उसको कोई फ़ायदा ही नहीं है कोई दूसरी बुक लगाने का। जो जो बुक यूज़ कर रहा है पहले से ही उसको वही बुक यूज़ करनी चाहिए। जैसे कि किसी के पास होती है एरर एररलेस, कोई एस सी वर्मा को सॉल्व करता है, कोई डी सी पांडे को सॉल्व करता है, ऐसे कोई चैम्पियन, कोई फिंगर टिप्स, तो जो वो बुक यूज़ कर रहा था ना ऑलरेडी, उसको वही कंटिन्यू रखनी चाहिए। अब जो ऐसे बंदे जिन्होंने अभी तक अच्छे से कोई बुक सॉल्व ही नहीं की, मतलब एक या दो चैप्टर सॉल्व किए फिर किया ही नहीं, तो उसके लिए मैंने बोला था फिंगर टिप्स लाओ, इन फोर मंथ्स में अच्छे से पॉसिबल है फिंगर टिप्स को सॉल्व करना। तो उन स्टूडेंट्स के लिए ये था, इन इनके लिए नहीं था जो यूज़ कर रहे, इसने अभी चैम्पियन में पता नहीं कितना पढ़ा होगा अच्छे से, तो अब ये बोलेगी कि मैं चेंज करूँगी, तो उससे फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, आपको फिंगर टिप्स में नया ही दिखेगा फिर वो सब कुछ लग तो रहा होगा कि ये आ रहा है, ये आ रहा है, लेकिन उससे फिर डिप्रेशन होगी। ऐसे आपको क्या लगेगा चैम्पियन बुक से कि आपने पढ़ा है, ये भी पढ़ा है, ये भी पढ़ा है, मतलब मैं दिमाग में ऐसा होता है अंदर से ही कि मैंने ये कंप्लीट किया है, ये वाला चीज़, ये वाली चीज़ भी मैंने कंप्लीट किया है, ये वाली भी, ये वाली भी, तो आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है चेंज करने की बुक, ठीक है। और ऐसे ही बाकी स्टूडेंट्स के लिए भी है, चेंज बुक नहीं करना है, तभी करना है जब आपने अच्छे से कोई बुक नहीं पढ़ी है और नई बुक ढूंढ रहे हो। तो मैंने बोला फिंगर टिप्स ईजी रहेगी, क्योंकि इसमें अभी जो टाइम है ना आपके पास, ये हो जाएगी इस टाइम में। और अब चैप्टर छोड़ने की बात आई फिजिक्स और केमिस्ट्री में, तो मेरी बात मानो तो कोई चैप्टर छोड़ना नहीं है आपको। जैसे कोई छोड़ देता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, वो बहुत ही ईजी टॉपिक है, उसको पढ़ लो, एक क्वेश्चन गारंटीड आएगा आपको, दो भी मिल सकते हैं नीट में। ऐसे ही अब कोई बोलेगा मैग्नेटिज्म, जो अर्थ मैग्नेटिज्म होता है वो थोड़ा हार्ड रहता है, तो मेरी बात मान लो वहाँ पे जो फार्मूलाज है ना, जैसे इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन है, मैग्नेटाइजिंग फील्ड है, ऐसी कुछ चीज़ें हैं, <clears throat> तो वो आपको याद करनी पड़ेगी वो फार्मूला, और फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन कर लो। ज़्यादा वहाँ पे वो नहीं पूछते, वो एंगल ऑफ डिप, वो कुछ कुछ जो बोर्ड में पूछते उतना ज़्यादा नहीं पूछते, तो वो टफ हो जाएगा फिर, ठीक है ना।
तो जो मैंने आपको यहाँ पे बोला कि मैग्नेटिज्म एंड मैटर आप छोड़ सकते हो, लेकिन उसकी फार्मूला आप याद रखना, उतना ही है छोड़ने लगे, बाकी सारा अच्छे अच्छे टॉपिक से तो आपको नहीं छोड़ना चाहिए। और हाँ, यहाँ पे और एक क्वेश्चन भी मिलेगा आपको जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एन सी ई आर टी का मसला है वो फिजिक्स में, तो वो भी हम आगे देखेंगे। तो इसमें ये रहा कि आपको कोई कुछ भी नहीं छोड़ना है, ठीक है, प्रॉब्लम हो जाएगी फिर। अगर आप अभी आप बोल रहे हो कि हम नहीं पढ़ पा रहे हैं सारे चैप्टर्स, तो कुछ ही चैप्टर्स ऐसे छोड़ना जो आपको बहुत ज़्यादा टफ लगे। जैसे ऑप्टिक्स होता है कुछ लोगों के लिए बहुत ज़्यादा टफ, उसमें रे ऑप्टिक्स कुछ कुछ को ईजीली लग मतलब हो जाता है सॉल्व, और किसी को होता है वे ऑप्टिक्स। तो जो जो आता है ना वहाँ पे टॉपिक आपको वो वो कर लो, जो जो नहीं आता है वो वो छोड़ दो, क्योंकि ज़्यादा टफ पढ़ने की कोई भी ज़रूरत नहीं है आपको। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट कमेंट की तरफ बढ़ते। Is N C E R T reading important in physics? इंशाल्लाह उन्होंने बताया कि एन सी ई आर टी ज़रूरी पढ़नी है फिजिक्स में। तो देखो मैंने क्या किया था, मैंने तो एन सी ई आर टी पढ़ी थी फिजिक्स में और अच्छा मतलब अच्छा भी हुआ मेरा फिर फिजिक्स। और अब जो दूसरे लोग हैं जिनके वन सेवेंटी वन सिक्सटी आए थे फिजिक्स में इस साल, तो उन्होंने बोला है ऐसा कि एन सी ई आर टी पढ़नी चाहिए। मैं भी बोल रहा था क्योंकि मैंने भी पढ़ी है, एन सी ई आर टी पढ़नी चाहिए, लेकिन वो वो टॉपिक जो जो थ्योरेटिकल, जैसे सेमीकंडक्टर अगर आप यहाँ से पढ़ोगे ना तो ईजी रहेगा। ऐसे ही एटम्स एंड न्यूक्लियर वो भी पढ़ सकते हो, यहाँ पे फार्मूला वार्मूला कुछ और थियोरेटिकल क्वेश्चन जो आते हैं यहाँ से वो पढ़ लो, रे ऑप्टिक्स है या वेव ऑप्टिक्स है वो पढ़ सकते हो आप यहाँ से। और ज़्यादा डीप जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स है ना वो उनको देख लेना आप अच्छे से। और जो लास्ट में होता है ना वो बॉक्स बना के, वो एक बॉक्स होता है वहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, तो आपको वो पढ़ना है अगर आपके पास टाइम है तो। अगर आप अभी आप कोचिंग जा रहे हो या वहाँ के नोट्स पढ़ रहे हो या ऑलरेडी नोट्स बनाए तो वही पढ़ो, एन सी ई आर टी पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर जहाँ पे टॉपिक समझ नहीं आ रहा है वहाँ पे एन सी ई आर टी खोलो। तो बस हो गया ये वाला डाउट। अभी किसी ने लिखा था मेरा ट्वेंटी ट्वेंटी में बायो में थ्री ज़ीरो टू मार्क्स थे और फिजिक्स केमिस्ट्री में एटी फोर। और देखो मेरे तो इससे कम थे बायो में और इसके मुझसे ज़्यादा है बायो में, लेकिन मेरी सिलेक्शन हुई इसकी नहीं हुई, क्योंकि इसने फिजिक्स और केमिस्ट्री को बैलेंस नहीं किया था। देखो आपको क्या करना होता है, आप दिन में बुक्स पढ़ते हो तो कोई तीन बुक्स नहीं पढ़ सकता एक ही साथ, ठीक है ना, अलग अलग STRATEGY होती है हर किसी के पास। तो मैं क्या करता था, मैं दो बुक्स पढ़ता था एक दिन में, पाँच घंटे उस बुक को देता था, पाँच घंटे इस बुक को देता था, ऐसे ही मैं पढ़ लेता था आराम से। उससे उसमें भी मैं थ्योरी पहले रिवाइज़ करता था, उसके बाद उसी उसी थ्योरी के क्वेश्चन करता था मैं कहीं से किसी भी बुक से जो मेरे पास थी। ऐसे ही केमिस्ट्री में भी ऐसा ही करना, आपको बैलेंस करना पड़ेगा, करनी पड़ेगी फिजिक्स और केमिस्ट्री। न्यूमेरिकल्स ही नहीं होते मुझसे, मेरे लिए कुछ प्लीज़। देखो न्यूमेरिकल्स क्यों नहीं होते आपसे, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, आपको ना कोई बुक उठानी है जो आपके पास है, उसमें सॉल्व्ड एग्जांपल्स देखो, टॉपिक पढ़ो, नीचे उसके सॉल्व्ड एग्जांपल दी हुई होती है, तो आपको वो पढ़नी पड़ेगी आराम से, उसको सॉल्व करके देखना पड़ेगा कि ये कंसेप्ट कैसे यूज़ हो रहा है, अगर बॉल ऊपर जा रही है तो क्या हो रहा है, ग्रेविटी वेविटी ये सारा कुछ, न्यूटन्स अप्लाई, तो आप अच्छे से सीख सकते हो। लेकिन आपको पहले सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स लगानी पड़ेगी। जब आप सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स देखोगे ही नहीं तो आपको कहाँ से फिजिक्स आएगी या केमिस्ट्री, ये तो सिंपल सी बात है ना। इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सॉल्व एग्जाम्पल्स पहले करनी पड़ेगी, फिर उसी के रिलेटेड आपको क्वेश्चंस ढूंढने पड़ेंगे और फिर वही सॉल्व करने पड़ेंगे, ताकि जिससे आपका फिजिक्स थोड़ा थोड़ा जमा हो जाएगा दिमाग में, फिर आप अच्छे से कर पाओगे फिजिक्स को। ऐसे ही फिजिकल केमिस्ट्री में भी करना है। अब ऑर्गेनिक में जो मैंने बोला था एन सी एग्जाम्पलर कर लो आप, वो मोर देन एनफ होती है। और कौन सी एन सी एग्जाम्पलर जिसमें टेक्स्ट बुक भी होती है, आप वो करोगे ना दो चार बार उसके क्वेश्चंस, और इनऑर्गेनिक में भी और ऑर्गेनिक में भी, तो आपको अच्छे से हो जाएगा। पहले आपको एन सी की रीडिंग करनी है अच्छे से, उसके बाद वो वाली बुक्स बुक्स लगानी है एन सी एग्जाम्पल। आपका इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक मैं गारंटी देता हूँ आप कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ोगे वहाँ पे, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिवाइज होता है यहाँ से एग्जाम्पलर से उसका, और समझ में भी आता है, क्योंकि वहाँ पे क्वेश्चन फॉर्मेट में दिया है ना वो, आपको क्वेश्चन फॉर्मेट में वो याद रहता है फिर ज़्यादा। तो ऐसे करना है आपको, न्यूमेरिकल्स तभी बनेंगे, सॉल्व एग्जाम्पल्स अच्छे से करो ध्यान से, और टॉपिक पढ़ो, नीचे वहाँ पे एग्जाम्पल दी होती है सॉल्व एग्जाम्पल, वो आपको पढ़नी करनी पड़ेगी अच्छे से, फिर उसी टाइप के क्वेश्चंस लगाओ। ऐसी STRATEGY रहनी चाहिए आपकी। यासिर ख्वाजा का क्वेश्चन था ये, funny question but also serious one. यार ये बकवास रिलेटिव्स के तानों से दूर कैसे रहे? जब एग्ज़ाम्स में बहुत अच्छा करते हैं तब बोलते हैं आज पेपर इजी था, चेकिंग इजी थी। आज अब जब कभी अच्छा ना करो तो आ जाते हैं मुंह उठा के। आपने कैसे डील किया? आपका सेकंड ड्रॉप था। तो यहाँ पे मैं ये बोलूँगा यार, देखो आप डरते हो कि वो ताना दे रहा है, ये ताना दे रहा है, कोई स्टूडेंट है वो बोल रहा है आपको अरे यार आप नहीं कर पाओगे, तुम फेलियर हो, कुछ हो, ये हो वो हो। यार देखो एक बात याद रखो, डॉक्टर किसको बनना है, मेहनत भी उसी को करनी पड़ेगी। डॉक्टर आपको बनना है तो आपको क्या फ़र्क पड़ता है, वो बोलेगा आपको अरे यार पेपर ईजी आया था तभी तेरे इतने मार्क्स। अरे उसको बोला हाँ पेपर ईजी आया था, ऐसा ही नीट में भी आएगा, तो आप अच्छे से कर पाओगे। अब क्या करना रिलेटिव्स को, क्योंकि वो तो ऐसे ही बोलेंगे कुछ भी, क्योंकि आप उनको मत पता मेहनत कितनी लगती है नीट में। तो आप अच्छे से दिमाग में रखो यार, मैच्योर हिसाब से सोचो, आपका अब तो मैच्योर बंदे हो यार, दिमाग भी अच्छे से मैच्योर रखो कि कोई प्रॉब्लम नहीं होती, कोई कुछ भी बोलेगा डिमोटिवेट करेगा कुछ भी, आपको कुछ भी नहीं है उसके साथ, आपको बस अपनी पढ़ाई पे फोकस रखना है, आराम से हो जाएगी सिलेक्शन। अगर आप पढ़ाई करते रहोगे ना कंटिन्यूसली तो हो जाएगी सिलेक्शन अच्छे से। वो ईजी बोल रहे हैं, टफ बोल रहे हैं पेपर, जो भी वो बोले आपको उससे कोई मतलब ही नहीं होना चाहिए, आपको बस अपनी पढ़ाई पे फोकस करना है अच्छे से। तो मत सोचा करो कि उसने ये बोला ये बोला, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस सबसे। जब डॉक्टर बनोगे ना फिर वही लोग तुम्हारे घर आएंगे आराम से, फिर देखना, फिर उस टाइम बोलना, फिर उस टाइम बोलेंगे अरे ये ऐसे वैसे, फिर आपको शाबाशी देंगे, फिर आपको पता चल जाएगा कि आपकी मेहनत ने आखिरकार दिखाई दिया कि क्या होती क्या थी मेरी वो मेहनत, उस टाइम पेपर ईजी नहीं था। तो ऐसे सोचो यार, क्यों फोकट में टेंशन लेना कि ऐसा है वैसा है रिश्तेदार, अरे छोड़ो उनको, बाहर में जाए वो जो जलते हैं आप लोगों से।
डॉक्टर फैज़ान बशीर, पहले ही डॉक्टर यार तू बनेगा इंशाअल्लाह, तू बनेगा। एक वीडियो एक on how to manage time and how to study smartly. Time manage कैसे करें, देखो तीन बुक्स होती है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो। बायो में तो आपको पता है एनसीईआरटी पढ़नी है, उसकी थियरी पढ़ो, अच्छे से याद करो यार उसको, उस, उसके बाद क्वेश्चन लगाओ जैसे मैंने पिछली वीडियो में बोला था। और टाइम को मैनेज कैसे किया जाए, आप अगर तीन बुक्स नहीं पढ़ सकते हो एक ही दिन में तो दो बुक्स ही पढ़ो एक साथ। देखो आज क्या करो, क्योंकि बायो आपको ना दो मान के चलनी पड़ेगी, क्योंकि वहाँ पे जॉलॉजी और बॉटनी होती है। आप क्या किया करो, एक दिन बायो और फिजिक्स, दूसरे दिन बायो और केमिस्ट्री, ऐसे ही तीसरे दिन बायो और फिजिक्स। बायो रोज़ रोज़ पढ़ते जाओ क्योंकि ये फिर भूलता है इंसान। ऐसे ही करते जाओ तो आपका टाइम अच्छे से मैनेज हो जाएगा। इसमें क्या अगर और भी कुछ डाउट है आपको तो मुझे बोलना कि कैसे टाइम, किस हिसाब का टाइम बोल रहे हो, कि कैसे मैनेज करना चाहते हो आप, और स्टडी स्मार्टली कैसे करोगे। फोकस एनसीईआरटी पे ही रखो सारा, तो आप स्मार्टली यूज़ कर रहे हो अपने टाइम को और स्टडी भी स्मार्टली कर रहे हो। अब कुछ है, एक बहुत बड़ा कन्फ्यूजन है ऑर्गेनिक और ये क्या लिखा है आईओ, केमिस्ट्री के शॉर्ट नोट ज़रूरी है या सिर्फ एनसीईआरटी पढ़े इस टाइम? शॉर्ट नोट्स बनाने का टाइम नहीं है, नहीं ना, अब क्या करूं? ऑर्गेनिक और केमिस्ट्री के नोट्स ज़रूरी है। देखो यार, अच्छा इनऑर्गेनिक आईओ लिखा है इसने, इनऑर्गेनिक का, ठीक। देखो <clears throat> नोट्स बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है अभी आपको, अगर आपने नहीं बनाया है पहले से। आपको क्या करना पड़ेगा, हाईलाइटर उठाओ और एनसीईआरटी जो आपके पास है ना उसी को भरते जाओ, और फिर जब रिवाइज़ करोगे ना आप अपनी एनसीईआरटी, फिर वही हाईलाइटेड पॉइंट्स पढ़ने हैं आपको, और हाईलाइट भी वही वही चीज़ करना जो जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मेरी बात मानो आप, आपको ज़्यादा एनसीईआरटी, आपने अगर आपने पढ़ी है एनसीईआरटी एक दो बार रिवाइज़ करो ऐसे ही, फिर उसके बाद एनसीईआरटी एग्जाम्पलर पढ़ लो, तो नोट्स बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है आपको। शॉर्ट नोट्स वहीं पे मिलेंगे एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में ही, मतलब वो शॉर्ट नोट्स के ही टाइप में होते हैं, क्वेश्चंस बनाए हुए होते हैं अच्छे से। क्योंकि अगर आप शॉर्ट नोट्स भी बनाओगे ना तो वहाँ पे भी आप क्वेश्चन फॉर्मेट में ही बनाना बनाते हो आमतौर पे, जो अच्छे से शॉर्ट नोट्स बनाता है। तो मेरी मानो मत बनाओ शॉर्ट नोट्स, मत करो अपना time waste, simply NCERT example ले लो और याद कर लो उसी को। वहाँ पे इन और इनऑर्गेनिक भी है और ऑर्गेनिक भी सारी है अच्छे से। तो इतने ही क्वेश्चन थे। नहीं एक और इसने भी बोला है, अभिषेक सालगोत्रा, इसके सिक्स हंड्रेड कुछ थे, इसने बोला इसको एनसीईआरटी पे फोकस करो, specially on bio and chemistry. सही बात है, एनसीईआरटी पढ़ लो। शॉर्ट नोट ज़रूरी है कि यार, वो मैंने बता दिया आपको।
और अगर आप शॉर्ट नोट्स अब ज़्यादा ही बनाना चाहते हो याद रखने के लिए तो कुछ पॉइंट्स ही होते हैं जो आपको बनाने हैं। जैसे कि इनऑर्गेनिक में अगर एस ब्लॉक देखोगे वो पाँच छः पेजेस पे है, एन सी आर टी पे या सात आठ पेजेस पे, आपको एक या डेढ़ पेज पे भरना पड़ेगा सारा, क्योंकि उतना भी नहीं, एक ही पेज पे भरना पड़ेगा। ए फोर साइज़ पेज लो, वहाँ पे लिख लिख लो। अगर याद नहीं हो रहा है आपको, ज़्यादा ज़्यादा दिक्कत हो रही है याद करने की में, तो आप वैसे कर सकते हो अच्छे से, फिर लिख लो। लेकिन मेरे हिसाब से ऐसा नहीं करना चाहिए, आपको क्वेश्चन ही उससे उससे बेहतर होता है कि क्वेश्चन प्रैक्टिस ही कर लो, तो आपको फिर वो ऑटोमेटिकली याद हो जाती है। जब आप एक दो बार लगाते हो ना क्वेश्चन, दो तीन बार, तो फिर याद ही रहता है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कुछ और चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बोल देना, क्योंकि मैं बहुत सारे वीडियोस लाऊंगा आगे, मतलब जो डेज़ आने वाले हैं। अभी मैं थोड़ा बिज़ी हूँ, थोड़ा खेल वेल रहा हूँ अभी, क्योंकि बहुत सारी पढ़ाई की थी, अब ऐसे ही कुछ गेम्स वेम्स खेल रहा हूँ और बाहर भी जाता हूँ ऐसे ही घूमने वूमने, तो अब वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ अच्छे से। तो मैं आगे जाके बहुत सारे वीडियोज़ डालूँगा, अच्छे से आपको गाइड कर पाऊँगा, क्योंकि मैंने देखा है फेलियर भी और पास आउट भी देखा है मैंने, तो मुझे पता है कि कैसे क्या करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो बस इस वीडियो का यहीं पे करेंगे द एंड. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो पे लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना जितने भी नए बन नए बंदे, और कमेंट करो कि आपको क्या चाहिए नेक्स्ट वीडियो में। तो बस इस वीडियो में इतना ही, अल्लाह हाफिज़।